पिछली बार 6 मार्च को जब प्रधानमंत्री Narendra Modi Kolkata आए थे तो उन्होंने बारासात में एक रोड शो किया था। हालाँकि यह रोड शो वैसा नहीं था जैसा कि PM Modi का रोड शो होता है। PM Modi अपनी गाड़ी के अंदर ही बैठकर बारासात में संदेश खाली की पीड़ित महिलाओं के लिए आयोजित सभा में गए थे। लेकिन फिर भी PM Modi को देखने के लिए सड़कों के दोनों किनारों पर लोगों की भारी भीड़ जुटी थी। इस लोकसभा चुनाव में तृणमूल कांग्रेस को पस्त करने के लिए अब पश्चिम बंगाल के BJP नेता Kolkata की सड़कों पर प्रधानमंत्री Narendra Modi का एक मेगा रोड शो कराने की योजना बना रहे हैं। गौरतलब है कि Kolkata उत्तर, Kolkata दक्षिण, दमदम, जादवपुर, बारासात समेत आसपास जिलों की नौ सीटों पर आखिरी चरण में यानी एक जून को मतदान है। इसीलिए BJP के बंगाल नेताओं को लगता है कि Modi के एक रोड शो से बड़ा प्रभाव पड़ेगा और BJP कई सीटों पर जीतने में कामयाब होगी। दरअसल पूरे देश में Modi के रोड शो की काफी मांग होती है। तमिलनाडु से लेकर यूपी, राजस्थान तक में Modi लोकसभा चुनाव में रोड शो कर रहे हैं। शुक्रवार को ही उन्होंने राजस्थान के दौसा में रोड शो किया। इस तरह का रोड शो उन्होंने हाल के दिनों में तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक और केरल में भी किया है। PM Modi के ऐसे रोड शो से BJP को वोटरों को खींचने में कामयाबी मिलने की उम्मीद रहती है। इसे देखते हुए ही बंगाल में भारतीय जनता पार्टी प्रधानमंत्री को Kolkata लाकर रोड शो कराना चाहती है, लेकिन रोड शो किन किन मार्गों से होकर गुजरेगा, इसे लेकर BJP बंगाल के नेता द्वंद्व में दिख रहे हैं। कुछ हद तक इन नेताओं में आपसी मतभेद भी दिख रहा है। बताया जा रहा है कि BJP के कुछ नेता Modi के रोड शो को बड़ा बाजार, जोड़ासांको, गिरीश पार्क, सेंट्रल एवेन्यू और श्याम बाजार तथा बीटी रोड तक करना चाहते हैं। ये इलाके उत्तर Kolkata का प्रमुख और घनी आबादी वाला क्षेत्र है। इन्हें BJP के गढ़ भी माना जाता है। लेकिन कुछ BJP नेता चाहते हैं कि Kolkata में जहां पार्टी की कमजोर स्थिति है, मसलन एंटाली और बेलेघाटा में रोड शो किया जाए। यहाँ अल्पसंख्यकों की आबादी भी काफी है, जिससे Modi के रोड शो को लेकर एक अलग संदेश जाएगा। तो इधर BJP के अंदर ही Modi के रोड शो को Kolkata के सुबोध मलिक स्क्वायर से लेकर कॉलेज स्ट्रीट, विधान सारणी और श्याम बाजार के बीच कराने की मांग उठ रही है। लेकिन Kolkata में प्रधानमंत्री Narendra Modi रोड शो करते हैं कि नहीं, यह उनकी सुरक्षा जिम्मेवारी संभालने वाली एसपीजी तय करेगी, क्योंकि Kolkata काफी घनी आबादी वाला महानगर है और प्रधानमंत्री की सुरक्षा सर्वोपरि है। हालाँकि बंगाल BJP के मुख्य प्रवक्ता शमीक भट्टाचार्य कहते हैं कि प्रधानमंत्री देश के सबसे लोकप्रिय नेता है और पार्टी प्रत्याशियों के लिए निश्चित रूप से उनका रोड शो Kolkata में होगा। अब देखना है कि आखिरी चरण के मतदान के पहले PM Modi कब Kolkata आते हैं और अपने चिर परिचित अंदाज में रोड शो करते हुए दिखाई देते हैं कि नहीं।